अरे लक्ष्मी नारायन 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 रमा नारायन नारायन वले रमा यकादसी को जै श्री लक्ष्मी नारायन भगवान को जै समाध्रणी और बंदनी भक्त जन्हरू आजर कार्तिक मैना को क्रिष्ण पक्षे को रमा यकादसी आज़को यो पावन यकादसी बाट रमा अर्थात महा लक्ष्मी को देध्य परव आरम भैको जै धन धान में सम्रिद्धिको धन तेरसको पुजा महा लक्ष्मी को पुजा आरम्भ हुने यो पावन यकादसी रहको छा राज़को यकादसी को दिन मा बर्थ बशेर उपासना गरेर भागवान को शेबा पुजा आरधना गर्णू असाथ धै राम्रो र तेस्त पची यो देगव्य कथा सुन्नू सर्वत्तम हुने शा तर बिवित कारण ले गर्द आज़को दिन माहामी बर्थ गर्ण सकीयन भने पनी भागवान को इस्मनन गर्णू भागवान कत्ती दिव्य सोरुप दामोदर राधा दामोदर सोरुप को राधा भने की स्री राधा दामोदर भने का क्रिष्ण को सोरुपला इस्मनन गरेर यो कथा मात्रबनी एदी जीबले सुन्द सभने तेसका जीबनमा भगवती महालाची में अशाध्धै प्रशन्न हुनचा किने कियो रमा एकादसी रहेको छा आजगो दिनमा भगवानला अर्ग चड़ाउनू तुलसी का मत्मा बत्ति बाल दिनू रयो कथा सुन्नू ये तीन कुराले जीब मात्र का समस्त दुख कष्ट भगवतीले अरणगर दिनो हुन्चा रोशको जीबनमा उस्चा वार्थाज रमाईलो भड़िल दिनो हुन्चा भगवतीले इस्तो दिभ्य महिमाली परभण भगवाय को ये कथा को प्रारंबमा मांवोस प्रार्थान गरों तेस्वासी कथाना प्रवेश करने छो ओम स्रीगने साय नमः गजाननं भूत गड़ा दिशेवितं कपित्थ जंबू फलचारु हक्षणं उमाशुतं सोक विनाश कारकं नमामि विगनेश्वर पाद पंकरं सांताकारं भुजगसायनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसद्रिशं मेगवर्णं सुभांगं लक्ष्मी कांतं कमलनयनं योगि भिरध्यान गम्यं बंदे विश्वणं भवभयहरं सर्वलोकै कनाथं ए विश्णो करुणा निधे हरगडी लक्ष्मी सगई मालिन्यां ए विश्वंभरहे हरी नरहरी ए भगतिले देखिन्यां ए राधा पति रुत्मिनी पति प्रभोग ए जान की का पति आमरा दुख सबै बढ़ारि दिनोहोस बक्षिस मिलोस सुखजती राधा भगतिर हरिर ज्ञानां ताभ्याम्याच समन्विता ताम स्री भागवती वार्ता वंदे युगलरोपिणं स्री राधा दाम अदर भगवान को जय ओम नमो भगवते वासुदे बाय उने प्रभो प्रमात्म भगवान स्री किष्ण ले राजा युदिष्टेर का समाष्यमा युपावन प्रशंग बताओं दे आई राऊन वाईक मुशा यो दिष्ठे महराजले भनोंच प्रमात्मा मैले हजर बाटा नेक प्रगार का ब्रितांत हरु स्रवन गरदे आई राखे गोशु प्रभोग यो कार्तिक मैना को क्रिष्ण पक्षे मक्य नामगरीक एका दसे उन्चिन भगवान आजब बताई दिने कष्ट गरी बाक्षे मुस्वन्द भगवान मन्नोंच राजन तिमना मल्याजयो पावन प्रशंग बता हुँचो जसको स्रवण मात्र लेपनी समस्त पाभरो हरन होने गरदाचन येस एका दसे कुम्माहक मेलाई स्रवण दरनेवाला बैत्तिको परम कल्यान होने गरदाचन हरी बासर अर्थाद एका दसे भनेको अगनी हो जसले समस्त पापलाई नाष्ट गरेदीन शाक्षन स्तुरियतं राज सारदोल गतायामी sagt भाग्रतह कार्तिकी कृष्ना प्रक्षे तो रामाहनामनी सुशो भना ये राजं कार्तिक कृष्ना प्रक्षेमा रामानां गरिये का दसे उंचिं जसको मैमाहक्त्यमत धेले गाहकोषा सत्य युग को योग्हटना हो भागूं तेती बेला मनुस्यलाई श्वर्ग नर्गर को परदक्षे ज्यान होने गर्द थे राजन तेसे काड़ने गर्दा मुचुकुन्दा नामगर का राजा पनी लोकमाता प्रसिद्ध थिये लोककाता चक्रवर्दी राजा थिये तरा उनको मित्रता देवेंद्र संह पनी थियो देवेंद्रेण समां यस्य मित्रतो बभवन रिपा आरथा देवराज्च का साथम अपनी उनको मित्रता यमेना बरुण नाइवा कुवे रेण समांता था उनको यमराज का साथमा बरुण देवका साथमा कुवेर का साथम अपनी जैसे ही परकार ले मित्रता थियो अरथा उनले जशरी मनुश्य हरूले मनुश्यला मित्र बनाये जे उनले मनुश्यला छोड़े रा देवत हरु समेतला बिने मित्र बनाये गा थी यसता प्रतागवान राजा भागवान स्री हरी कात्तें तठुला भाक्त थी उनले पर्ती मैनामा आउने, डुईटा एकाधसिको अनिवारे रुप्मा बर्तगर्ने करदा थे बर्तगर्ने उपाशना गर्ने रात्री जागर्न गर्ने भागवानल तुल से चड़ाउने संक्रतं गर्ने उनको परती मैना को नीथ्ट्य कर्म जस्ते थियो उनकी यवटी आत्हेंता सुलक्षनले उत्त भय के चंद्रभागा नामगरी की छोरी थीन ती छोरी हरका दै बड़ दे जागा डिवाह गरी दिए सोभन नामगरे का कुमार का साथ मा एक वड़क्य भयत भन्दा सुभन रचंद्रभाग चंद्रभाग आपन मायतायन सुभन आपन ससुराली आये मुचगुंदागा राज्यमा उनि आउना भये रतो दिन थियो दसमी को रात्री दसमे दिन का भोजनाधि कर्म गरेर जब भिहाना उनि उठे उठी शाके पेछी नगड़ाबजे को सुन न थालियो की भने का थे तो नगड़ाबजने वारले बन्देरी नभोगत अभ्यम नभोगत अभ्यम नभोगत अभ्यम हरेर दिने लाज कसेले भोजन न गरनु हला, कसेले भात न खानु हला, कसेले कैई गरण न गरला भनेरा चाएं त्या धिंडोरा पीटीए को थियो, सुजना भनी राखीए को थियो स्रत्वा पटहने रगोशं सवनस्त्वा मब्रित प्रियां अब केई खाना हुना इना बनने जावा यो सब्दो सुने को थियो तब स्वनले गायरा आखने स्रिमतिशा में भनना थाले है मेरी प्रिया, मैं लेता ये घंडा पनें केई न खायकी न बशन सक्दिना यो की भने को हो, मेरा लागे तिमली भोजन को वेवस्ता जा सर्फिनी गार्म पर्दा चाला मले था नाखायकी न बशन सक्दिना, की मेरा लागे चुट्टे वेवस्ता चाला बने रस्वन्द हो, कीमकर दब्यमाया कांते, देही सेक्षाम सुसरो भने मला के सीच्छा दियो, कीमकर मन्द करी, चंद्रभागालिया आखाण, ठाड़ा ठाड़ा पार्दे, अचम्मा मांदे भन्न थालिन, मत्पितुर बेश्मनी, वीभो भक्तव्यम नाइवा के नचे ये मेरा प्रियतम, तपाईलाई के था छाई नर, हजर पईलो पड़ा ससराली आयको कारने लाद येस तो भाय होला, मेरा पिता अत्यनत कड़ा होन्छ, तपले था न होला, येस दिननात मनुस्यलाईता भोजन को पुरो परेर होस, आमरो राजिमराय का घोडा, हाथी, पशु, जत्ती बिरी पशु पंशी छन, तिनलाई समेत कुनाई, होनी अधिकार सही न, होनक लागी बर्जित गरीएको छा, गले रश्वेस्त था, चान्नेर, रन्नाई पशु भिरेवाच, त्रिन मनन्द था, वारी, नभोगत अभ्यम हरेर दिनी, मानव इस चकुतह कांत बुझ्य ते हरी बासरे, मानव लेता किको खाना पाऊनी, उपसोलाई रा खाना चाही न, हाना दिन उन्न भुआले, त्यसकानले करता, आजा हजर हो कई बसन भाई करको पुनाई उपाय चाही न, भने रा बताई दिनु भो, तब अत्यन्त आस्तरे चकेत भई रा, दुख बेतित गरे, जब साज बाई कोथियो केखाना पाइन छेगे बनाई र, कामना गरे तर अपनी केखाना मिले न, राधरी मा जागन गरे र, भगवान को दिभ्य पुझा आर धना गरे, जसले भगवान स्रीहरी मा विश्वांस राग द थे, भगवान को माहिमा गान गर्द थ उनी हर लात येल हर सबडायो, तर सोभनला अत्यंतर पिना दियो, उनको मन मसरद्धा थी न, जबर जस्तित बरत भशे का थी, तेशे गानले गर्द र, राधरी तिर्खार भोगले अत्यंतर पिने दभए, बार बार उनी करवन थाले, रवे रोधाय बेलायाम सोभनम पंच ये सरी भोक्र तिर्खाले पिलिद भए का सोभनले जबर रवे उदये बेलायाम मनेको, सुरिय उदाउने बेलामा, आपनो सरी लाई पंच तत्त मा मिलाउदा भए, अर्थाद उनले आपनो सरी लाई त्यागरदा भए, शरीर छूट न गयो, प्राण पखेर उड़दा भ आप हजरु अलन मक्य भन्न, चाहन्चत भन्ने, त्यू बेला भणै को, सत्य युगशी बेला हो, ऐले खामानिशी जश्त जलाई स्वर्ग भणी छाईना भन्ना सर्ग भन्ने लाउदाइ हाहां मिले जीवनमा पुण्य आर्जन गर्णु परदा छा यो लोक मा ता सुखावляется पौए यो पर लोक मा पनी सुखावनों हामले पुण्य आर्जन गर्णु परदा छा भनने जानन ती यो जिशरी यहाँ नोट रा चुन धन आदी चल छवी पृधिलीमा शुखा पाउना लागी तपईसेंगा पईसा शावने शुखा आईश्वारी पाउना सकी हो किने कि तेशक लागी कमाउन परशा, मेहनाद गर्ण परशा रो यहां ताप मेले शुखा पाउन चावने पर लोख में शुखा पाउना लाई हाःमिले जीवनमा पुन्य आर्जन गार्ण परदर शा पुन्य कमाउन परदर शा तेई पुन्यले वाहां आउमिले शुखा पाउने हो आनंद पाउने हो युग गुरा को पुरुण तो ज्यान भायको कार्णने घातम बोच गुंदरा जाले सारा प्रजाहरला कोन्य कमाउन भने यो नियम लगाउन भायको थियो हैरनोस अधिलेको जास्तो हाई ना जासला है स्वारगा चागी छाईना वन्ने गुरामाँ अबनी ब्रामचा आख रोग भायको हाईन भायकोन भायकही ना वन्ने ब्रामचा अब गुरा चानलोस अधिलेको भायको बीदी वत्रुपमा दहा सस्कारादी कर्म गरेरा राजले आपनी सरीला स्थान्त न दिये रभ बिन्न प्रकारले समझावदा भय ये शरी शरीर त्याप गरेको सुभन को आत्मा अत्यंत राम्रो नगर मज्जान भयो प्राप्तम देवपुरम रम्यम मंदरा चल सानुनी मंदराचल परवतको नजीक लिमा अत्यंत राम्रो नगरल प्राप्ति गर्दा हो ये का प्रभावले को सुभनेन निपस्रेष्ट रमा ब्रतम प्रभावत हो अर्था रमा बर्त को प्रभावले अर्था रमा येका अधशी को बर्त को प्रभावले तर्द तिला तिब्बे नगरी को प्राप्तिवो घरनुस्ता यहाँ पुण्य कमाएगो थियो तो पुण्य का प्रभावले ते ती राम्रो सुन्दर पती यहाँ व्याख्या गरियेगो सबंद करे अने का परकार का इस्वाटिक मडिले सुसविदवाई का भवनमा सिनासनमा आरण भायरा सिर्मा किरी कानमा कुंदल कंठमा हाररा सारा सारा गंगरबाद यवड इस्तुति गांग भैराहेगो दिग्वे नगरमा उतियांको सम्राठ होन पायो है रुस्त असर्दा पुर्व गादा पनी रमा एकाद शिल प्रभावले त्यत्रो पुन्य प्राक्ति भोक्तु लैवड लोक नै सोगांलै प्राप्ता होना भयो समय वेदे जादा मुच गुंदा नांगर का राजाको नगरम बसने सोम सर्व नांगर का ब्रामण गुंदै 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 दिर्था करदै गरदे जादा तेई नगरम पुन्य भयो सोम सरमेती विख्या तो मोच गुंदपुरे बसन तिर्था यात्र प्रसंगेन ब्रह्मन विप्रोध दर्शह ती ब्रह्मन लेतनी लाई देखे वेशे आक्षारी चकित भाई अब तपेहनलाई अचम्म लागला तिर्था यात्रा प्रसंगेन लुक रोलाई उतल्पोध यात्रा प्रसंगेन ब्रह्मन अचम्मेश लू..कर देखे मिटे श्तरंवे ह्या हो Kin ऌने ब्रह्मन विभनुन हो तिर्था यात्र म्रेस्ट का मिव्रम के लिकार्शक्र नजस्टा. योगुरा हजुले हेका राकनु होला, योगुराला हजुले बुझनु होला, तेसे काणने गरदा, ती सोमस्रमा ब्रामनले पिनी, दिनले देखदा भए, तेस वची गायरा, सोमस्रमा ब्रामनला आपने नगरवडाय को देखे रा, चीने जाने का क्यार ने गरदा, सोभनले बने दिभी स्वागत गरे राखे एर आपनी स्रीमती आपना ससुरा रस्चारा को हाल खबर उनले स्वद्धा दीजले भन्नुभो अर्थाद स्वमस्रमाले भन्नुभो सबै कुशल मंगल्च सबै रामरेकच तीम्रो मात्रे कमी थियो तीमीत इहां आयरे यो दिभी नगर लक प्राथ गरे बाभू भन्नेर स्वमस्रमाले स्ववनला स्वद्धा मैले अस्रध्धा प्रवग गरेता पनी रामायकादसी को ठूलो मही माराई छा मला त्याशैका प्रभावले गर्दा आदयो दिभी नगर प्राक्ति भायगोशा तरह योड़त दुखे शुके चा बने म लोग मेरो लागी स्वद्धाई भरी बहला हुने चाईना जसतो मला लाग्शा योणême लोग स्वद्धाई भरी मेरो लागी हुआला जसतो मलाल लाग द्ही न Detis यकानले करता आखर्दृmod ८लेट स्वयद मर्यघ गर्झारु परिव़ के इब्रेमाद मर्यवट प्रभावली प्राप्ति गरे भन्ने कुरो लएर मेरी स्रीमती चंद्र भागला यदी सुनाई दिनु वयो बने आवस्चे मीवयो मेरो न गरी पिनी सुष्थेर हुने शा भनेरा जाई भन्दावाई सोभन गाती कुराहरो सुनेरा आश्चेरे चकेद हुनु भो स्रत्वाथा साध्य जबाचो हो बिश्मयो फुल्ल लो चना आखा ठाड़ा ठाड़ा पारदे अचम्म परन भो यस्तबनी होंद रही छा अस्रद्दाले गर्दावड यत्रो फल प्राप्ति होनी कस्तो दिब्ब पारदे घारी लेगे इकारदाशी रही रही छा भनेर परशन आपन भो सोमस्रम ब्रामन उनकार नगरी मारीमां जान भो चन्दरभागला भेट नो हो तब सोमस्रम ब्रामन ले बामदेव नाम गरेका रिशिक आस्रम मलान वो जुन मंद्राचल परवतको नजी कै थियो आस्रमम बामदेव अस्य मंद्राचल सन्निधो बामदेव श्रुणुत सरबं बृतांतम कथे दम त्वयो हो तब बामदेव ले सारा बिरतांत सुनेरा लवता नितीम लापेनी मैले दिभ्य गराय दिन्च भनेरा यवटा मंत्र उच्चारण गर्नुगो चन्रभागाले पनी रमा एकादषिको बर्तक गरी गितिन्ग्यो दिभ्य देव भगु आसो दिभ्यांगती मभापह उनको दिव्य सरीर बने ओ अर्था यो पांच भवतिक शुटे रहा उनको आत्म में दिव्य सरीर बनना गरे ओ उनी आपना श्रीमाना जाँछन ते इस्थानमा जादी भाईन रथो इस्थानमा गर आपना पतीक शात्मा भेटिन रसारा बृतान ते कापस्मा बार्त गरे रशोभन को त्यो जुदिब्बे नगरी प्राप्ती भाय को त्यो पनी चेर्काल सम्म का लागी स्थेर भायो येसको महिमार्ड़ाई को सहर मुंझें त असरग्धा भायरा जुक्कियर पनी येसको गरता गरने वाला भकतलाई अकंटक स्वरग को प्राप्ती हुने शुख अईस्वर यो लोकमा मान सम्मान आजपटी चंद्रभागार सोवन को कृति हमले गाई राखे का सौं। शुख अईस्वर यो लोकमा मान सम्मान आजपटी चंद्रभागार सोवन को कृति हमले गाई राखे का सौं। शुख अईस्वर यो लोकमान सम्मान आजपटी चंद्रभागार सोवन को कृति हमले गाई राखे का सौं। शुख अईस्वर यो लोकमान आजपटी चंद्रभागार सोवन को लोकमान आजपटी चंद्रभागार सोवन को कृति हमले गाई राखे का सौं। अईस्वर योगटी चंद्रभागार सोवन को का सौं। झाल झाल